तो चलिए इस वीडियो में आज हम लोग ट्वेल्थ क्लास के बायोलॉजी का वीवीआई प्रश्न लेकर आ चुके हैं, जो आपकी परीक्षा के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले प्रश्न से। चलिए देखिए क्वेश्चन क्या है आपका, बढ़ी हुई त्वचा कैंसर एवं उच्च उत्परिवर्तन दर का कारण क्या है? इसका कारण है ओजोन का क्षरण। अगला क्वेश्चन है आपका, प्रदूषण जो अम्ल वर्षा करता है उसका नाम है sul, sulphur dioxide S O two, option number A number right answer हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा ध्वनि प्रदूषण का कौन सा मानक सही है? तो 20 से 30 डेसिबल आपका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगर देखिए अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को आपको लाइक कर देना है, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, मृदुभिदी अनुकूलन का उदाहरण क्या है? नागफनी हो जाएगा। पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह आहार श्रृंखलागत होता है, एक दिशीय होता है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है, जल धारण क्षमता इनमें से किसका गुण है? मिट्टी का गुण है, मृदा का। निम्नलिखित में से कौन सा पिरामिड कभी उल्टा नहीं होता है? उल्टा नहीं होता है तो क्या हो जाएगा आपका, कभी भी उल्टा नहीं होता है, यानी सदैव सीधा होता है। तो ये होगा आपका संख्या ऊर्जा का पिरामिड। क्या हो जाएगा? ऊर्जा का पिरामिड, ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर सही जवाब हो जाएगा। विश्व में पाए जाने वाले जैव विविधता हॉटस्पॉट की संख्या इनमें से कौन सी है? तो इनमें कितनी इसकी संख्या है? तो चौंतीस आपका सही जवाब हो जाएगा। रेड डाटा रेड डाटा पुस्तक में किस प्रकार के जीवों की सूची रहती है? दुर्लभ प्रजातियां, विलुप्त प्रजातियां, संकटग्रस्त प्रजातियां, इनमें से सभी। सही जवाब हो जाएगा आपका इनमें से सभी। अच्छा लग रहा हो तो जरूर लाइक कीजिए वीडियो को सभी स्टूडेंट, ठीक है ना। निम्नांकित में बाह्य स्थानीय संरक्षण का उदाहरण कौन है? तो बीज बैंक आपका सही जवाब हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर सही जवाब हो जाएगा, ठीक है ना। और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। क्राइजीन बॉल कृमि से किस फसल को बचाता है? कपास को बचाता है। प्रतिजैविकी प्रतिरोधी जीवाणु का प्रादुर्भाव इनमें से उदाहरण किसका है? किसी समुदाय में पूर्व स्थित विभिन्नता का, ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए दोस्त, दूध से दही बनने में किस जीवाणु का उपयोग किया जाता है? लैक्टोबैसिलस का उपयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है क्वेश्चन आपका, बी लिम्फोसाइट का निर्माण कहाँ में होता है? अस्थि मज्जा में होता है। और टी लिम्फोसाइट का निर्माण कहाँ होता है? वो भी अस्थि मज्जा में होता है। जल में ई कोलाई की अधिकता किसकी सूचक होता है? वाहित मलजल प्रदूषण की सूचक होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम जाने जाते हैं आणविक कैंची के रूप में जाने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, पुनर्योगज डीएनए टीके क्या है? इम्यूनोजेनिक प्रोटीन है ये। किसी भी जनसंख्या में उपस्थित समस्त जीन एक एवं उसके अलील क्या कहलाते हैं?
जीन कोश कहलाते हैं, जीन कोश, ऑप्शन नंबर ए। इनमें से कौन सा पिरामिड, कौन सा सॉरी कौन सा निमेटोडा तंबाकू के पौधे की जड़ों को संक्रमित करता है? मेलाइडोजिन इनकोनगिंटा, ऑप्शन नंबर आपका सी सही जवाब हो जाएगा। इको आर आई एंजाइम का स्रोत क्या है? ई कोली हो जाएगा, option number B right answer हो जाएगा। आवृत बीजी पौधे के भ्रूण पोष में गुणसूत्रों की सूत्र गुणिता क्या होती है? थ्री एन होती है। युग्मक सामान्यतः किस प्रकार के होते हैं? एक गुणक होते हैं, हैप्लोइड होते हैं। अगला क्वेश्चन है, काजू निम्नलिखित में से कैसा फल कहलाता है? नट कहलाता है। जब संतति की उत्पत्ति एकल जनक के द्वारा होती है तब उसे अलैंगिक जनन कहते हैं। लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जंतु उभयलिंगी नहीं है? घरेलू मक्खी आपका सही जवाब हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। और एक क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क के लिए आपको बतलाना है, मनुष्य में, मनुष्य में गुणसूत्र की संख्या, मनुष्य में गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है, यानी कि क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है, गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है। इसका जवाब आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में बताना है, वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना है। और वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बतलाना है, ठीक है ना। और लाइक तो बस नहीं करना है, अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा। चलिए तो फिर मिलते हैं हम आप सभी के साथ एक और बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।